वीदियो आपके लिए गुद्म सुनक मार की, अब थैसलग। इमनें लेकिन मेरी ली बीकिन कर दिकाश देवाली का नच्ज डेए. नेगडर्ण स्ट। देवाली मार को दिकाश। नेग आखकों सुवाली का देवाली का देवाली का देवालो artist दिवाली वाला food खाया होगा तो अब कहीं न गहीं body को तो हमें detox करना ही करना है गंदगी निकाले, even मुझे भी गंदी निकाले है वकॉस मैंने भी मिठा खाया है, खाना खाया, बहुत सारी चीज़े खाई है और में भी आज की दिन भी चलें लेकिन मैं आज पूरी कोशिश गरूँगी कि मैं detox डाइट लूँ तो first of all मैं आज आपको बताऊंगी कि आज से लेके 3 दिन तक मैं क्या करने वाली हूँ कौन सा detox लेने वाली हूँ और यह effective detox है full body के गंदगी को धून धून के body से निकालेगा पेट से, कमर से जितना भी शुगर आपने लिया है जितने भी चीनी लिया है उसे वाश आउट कर देगा एक देग मैं मलब गारंटी के साथ में बोल रही हूँ इसको क्योंकि जो इंग्रीडियंट मैं नेच्रल इंग्रीडियंट लिया है और तीन दिन तक ही सिर्क पीना है इसे अदा मत पीजेगा मरना शुगर लेवल बहुत नीचे चला जाएगा और आपको चक्कर तक आने लगेंगे तो मैं भी से तीन दिन ही लूँगी उससे जादा नहीं लूँगी क्योंकि जब भी मैं मीठा खाती हूं जब भी मुझे लगता है फेस्टिवल आ रहे हैं और मुझे मीठा खाना है तो यह चीजे मैं अपने घर में अबरेबल रखती हूं और मैं इसको लेना स्टार्ट कर देती हूं मेरा शुगर लेवल कंट्रोल हो जाता है जो भी मीठे मीठा जो पैट जमाता है बॉड़ी में वह नहीं जमने देता है पुरी तरह से निकाल देता है एवन पुराना फैट में निकल जाता है तो जो इतनी बाते मैं बता रही हूँ तो चले मैं बनाने ही चारी थी मॉनिंग में तो मैंने सुचा क्यों न आप लोगों के साथ भी शूट कर लिया जाए और बता दिया जाए कि जो आप लोग भी है वो लोग भी स्टार्ट कर दीजे तीन दिन तक तो जो भी आपने खाया पिया सब बॉश ओट कर दीजें बॉडी से तो चले दिखाते हूँ कि कैसे बनता है और कैसे तो फ्रेंड्स इस रिंग को बनाने के लिए आपको चाहिए लौकी का टुकडा और दो करहला मैंने कॉस्दी पाली से पहले लाके लख लिया था तो आप इसे कट कर लिजया अध्रग एक इंच लेनी है इन सारे चीजों को आपको ब्लैंड कर लेना है और आपको इसे एक तो सुबह खाली पेड़ लेना है और दीन में दो बाराप को लेना है सिर्फ तीन दिन तक और उसके बाद इसका इफेक्ट देखिएगा कितना अच्छा रिजर्ट है इसकिन ग्लो करेगी बॉड़ी का शुगर लेवल कंट्रोल होगा इस तरह से यह पिसके रडी हो जागा पानी मैं इसलिए डालती हूँ बिकाज जो करेला है क्योंकि अल्रेडी लॉकी में पानी होता है लेकिन फिर भी अध्रक अच्छे से पिस जाए और किसी भी चीज का छिलका नहीं उतारना है यह चीज आपको ध्यान रखनी है छिलके सहीत आपको सब करना है आप चाहे कपड़े से छान लीजे चाहे स्टेनर से छान लीजे मैं इस तरह से स्टेनर से छान लेती हूँ और इसे आपको जितना भी निकले वह पूरा आपको पीना है सुबह खाली पेट और लंच के बास सिर्फ तीन दिं तक करिए और अच्छा इफेक्ट आपकी बॉड़ी पे होता है फ्रेंड्स देखा किस तरह से एजी आसान सी रेसेपी है पीजे एट इंजॉए करियो और बोडी के अंपनी गंदिगी को बाढ़ी से बाहा निका दीजे पानी साथ 3-4 लीटर पीना है यानि 10-12 ग्लास पानी आपको पीन नहीं पीना है दन ये ट्रेंक लेना है वीडियो जरा साभी इंफर्मेटिव लगा हो तो लाइक कर दीजेगा चानल पसंदेगा तो पड़ा बड़ से सब्सक्राइब करेगा तो मिलती हूँ बहुत ही जुल्दी एक नया वीडियो के साथ तब तक के लिए बाइए